अब बनाएंगे बेसन का दानेदार हलवह एक्दम पर्फेक्ट मेजरमेंट के साथ इसे बनाने के लिए हम लेंगे घडाहि और गैस पर गरम करेंगे जब ह हमारी गरम हो जाएगी तो गैस प्रशाइब लो करदेंगे और गैस प्लेम to करें घुप करके ऊसमें डालेंगे कराया में डाल दिया और इसे ठोड़ा सा हम पहले चला लван Consist ताकी निचे तले से चिपके नहीं इसे चला करके एक बर्तन में से इस दूध लेंगे और उस बर्तन में हम दूद को ट्रांसफर कर देंगे और इसी में डालेंगे इस कटोरी से आधा कटोरी चीनी आप चाहें तो छोटी कटोरी कभी उज़ कर सकते हैं यहां देखिए मैंने उसके हब साइज की छोटी कटोरी लिए चीनी डालाया और उसमें 10-12 केसर के धागे डाले हैं दूद को हम गैस पर चरहा देंगे यहां पर गैस पर मैंने दूद को चरहा दिया है दूद गरम होगा और चीनी हमारी पिघल जाएगी और केसर भी अपना फ्रेवर दूद में छोड़ देगा यहां पर बेसन को हम फुनेंगे लो फ्लेम पर बराबर चलाते हुए हम बेसन को फु कैकना है पर्णाबर सिस हम चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे एक साइड में चलाएंगे चारों तरब से उसको चलाना है ऐसा ना हो कि एक साइड से ईलाल होने लगे और एक साइड से रहिए थोड़ा-घी ढाल करके बेशन को हम भूनेंगे यहां पने जिस कटोरी से चिनी लिया है उसी कटोरी से पॉन कटोरी घी लिया है और इस घी को हम एक चमर डाल करके बेशन में बेशन को अच्छे से हम भूनेंगे एक साथ घी डाल करके बेशन को नहीं भूनेंगे नहीं तो एक साइट से बेशन चिपक जाएगा और जलने लगेगा और एक साइट से कच्छा रह जाएगा थोड़ा थोड़ा बेशन में घी डाल कर भूने से बेशन हमारा एकदम एकवल भूनता है बेशन से बहुत अच्छ पर बहुत अच्छा छोड़ने लगा है एक दम भीनी भीनी खुश्बू आ रही है स्वंधी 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 यहां पर मैंने घी डाल दिया और अभी इसमें हम और घी डालेंगे यहां पर हमें एक चमच घी और इसमें डालूंगी यह पूरे पॉन कटोई यहां पर मैंने घी डाला है इस हल्वा में यह बेशन घी के साथ भून रहा है चारो तरफ से लटते पलाटते हम क्यों इस बेशन को भूनना है यहां पर बेशन हमारा अच्छे से चारो तरफ से भून रहा है यहां पर एक चमच घी मैंने इस बेशन क जैसा हो गया है अगर इस एक साथ बैसर में खीट दो गढ़ा सा जाता तो भूंनिये में बहुत अस्विद्ता होती ही निचे जलने लगता हैir a somewhere से बेशन हमारा कच्चा रह जाता इसलिए मैंने बेशन को इस तरह से भूना है कि दूद भून चुका है और दूद भी घरम हो चुका है चीनी पिखल गई है केसर अपना कलर छोड़ दिया वीडियो हम देख रहे हैं और अब इस दूद को हम बेशन में ट्रांसपर करेंगे दूद एक साथ नहीं डालेंगे आधर दूद डालते हैं और पहले बेशन में अच्छे से इस दूद को मिक्स कर लेते हैं फिर बचे हुए दूद को इस कड़ाही में बेशन में डाल देंगे और इसे डाल करके अच्छे से हम चलाएंगे दूद गरम है चीनी घुल चुकी है इसलिए कोई टेंसन नहीं है फटाफट हमारा हल्वा बनके त्यार होगा अब डालते ही चमर से हमें बेशन को खुब अच्छे से मिक्स करना इस तरह से दबाते हुए गोल-गोल हमें इस पिचुला को घुमाते हुए बेशन को मिक्स करना जिसे बेशन में लेंस न रह जा अगर लंस रहेगा तो हमारा हल्वा अच्छा त्यार नहीं होगा इस तरह से हम चला-चला करके बेशन को भुनेंगे यह देखिए हमारा एकदम पर्फिक्ट हल्वा बनके त्यार हो रहा है कोई लंस नहीं है एकदम इक्वल हमारा हल्वा बनके त्यार हुआ है ना हमारा बिंदूद जादे हुआ है और नहीं बहुत जादे मेठाय explains इह हुआ यह हमारा बेशन का हलवा दाने तार बनके तियार है entire बची विक्री इतना अच्छा नहीं आता है इसलिए मैंने यहां पर दूद और केसर डाला है और उपर से थोड़ा सा काजू और बादम का बारीक बारीक कत्र में डाल रही हूं हल्वा में जिसे यह हमारे हल्वा के टेस्ट और जादे बढ़ जाएगा और भूग के लिए मैंने यह हल्वा इस यहां पर बादम के त्याभ है और यहां पर करेंगे यहां मैं ब् jullieआ कर देती हो और इसे पउजा के थाली में यहां परना रहा है तो सब्सक्व्द खर ना रहा है तो आप फ्रक्राद के लिए बनोना रहे हैं तो आप वह मैं को किसी भी सर्विंग डिस में निकाल सकते हैं ये हमारे पूजा का बेशन का हलवा बन के त्यार हो चुका है उपर से थोड़ा सा पिस्ता और बादाम का कत्रन डालकी से हम गार्णिश कर लेते हैं ये हमारे बेशन का दानेदार हलवा बन के त्यार है आपको अगर मेरे हलवा देखने के लिए मेरे वीडियो के चैनल पर बने रहें और आगर आपको मेरा वीडियो के पसंद नहीं आता है तो अब डिस्लाइक भी कर सकते हैं थैंक्यू